जय श्री राधे दोस्तों, Kp ki Vani चैनल में आपका स्वागत है। रोजाना राशिफल से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल Kp ki Vani को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आपके जीवन में सेहत, रोजगार, कारोबार, परिवार, दाम्पत्य जीवन, प्रेम संबंध को लेकर कोई भी परेशानी है तो हमें मैसेज के जरिए जरूर बताएं, आपकी जरूर मदद की जाएगी। अगर आपको अपनी शादी के बारे में जानना है कि आपकी शादी कब और किससे होगी, कैसा रहेगा आपका जीवन साथी, शादी कितनी दूरी पर होगी, जल्दी शादी के लिए क्या करें, तो इसके लिए आप अपना नाम, शहर का नाम, जन्मदिन और जन्म समय बताएं, आपकी जरूर मदद की जाएगी। प्लीज अधूरी जानकारी ना दें, इससे आपको समय पर जानकारी नहीं मिल पाएगी। अगर आप लव मैरिज को लेकर भविष्यवाणी पाना चाहते हैं तो अपना और अपने पार्टनर का पूरा विवरण कमेंट बॉक्स में दें, हम आपको जल्द से जल्द पूरी जानकारी देंगे। अगर रिप्लाई करने में देरी होती है तो आप निराश बिल्कुल ना हो, क्योंकि आपको जवाब जरूर दिया जाएगा। इस वीडियो में आपको Kumbh rashi के बारे में बताने जा रहा हूं, जिनकी शादी साल दो हज़ार इक्कीस में निश्चित ही होगी। यह जानकारी आपको ग्रह गोचर की स्थिति और प्रकांड पंडित की भविष्य गणना के अनुसार दी जा रही है। इसमें बदलाव संभव है। यह बदलाव ग्रह की स्थिति और व्यक्ति के कर्म अनुसार हो सकता है। हालांकि भविष्य गणना में कोई भी फेरबदल नहीं किया गया है। अगर जानकारी देने में अपने अनुज यानी कि मुझसे कोई गलती हो जाती है तो कृपया मुझे क्षमा कर दीजिएगा। मेरी कोशिश आपको सत्य और सही जानकारी देने की रहती है। अगर आप कोई सलाह अथवा परामर्श देना चाहते हैं तो अवश्य दे। आपके परामर्श और सलाह का मुझे इंतजार रहता है। आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि ज्योतिष से संबंधित सभी तरह के आपके सवाल का जवाब YouTube पर पूरी तरह से निःशुल्क दिया जाता है। आप सवाल पूछने में जरा भी संशय ना रखें। यह सेवा पूरी तरह से युवाओं को समर्पित है। हाँ, ऐसा हो सकता है कि आपको रिप्लाई देने में कुछ वक्त लग सकता है, लेकिन आपको जवाब जरूर दिया जाएगा। इसके अलावा आप ज्योतिषीय सलाह के लिए eight five two one eight three five six seven zero पर कॉल अथवा मैसेज कर सकते हैं। यह सेवा सशुल्क है। संपर्क करने पर आप अपनी इच्छा अनुसार गुरु दक्षिणा अवश्य दें। आइए अब आज के वीडियो पर नजर डालते हैं। जिन जातकों के जन्म समय जन्म पत्रिका में चंद्रमा Kumbh rashi में स्थित होता है, उनकी राशि कुंभ होती है। Kumbh rashi का स्वामी शनि है। शनि को नवग्रहों में न्यायाधिपति की उपाधि प्राप्त है। कुंभ एक स्थिर राशि है। Kumbh rashi वाले जातक दृढ़ निश्चयी होते हैं। वे हर कार्य को बड़े विचार विमर्श करने के उपरांत ही करते हैं। यदि शनि स्थिर है तो Kumbh rashi वालों का रंग सांवला एवं काला होता है। Kumbh rashi वाले जातक चिंतनशील व थोड़े आत्मकेंद्रित स्वभाव के होते हैं। उनमें आत्मविश्वास अधिक होता है। इस राशि के जातक अधिक परिश्रमी होते हैं। एक बार लक्ष्य निर्धारित करने के उपरांत उसे कठोर परिश्रम कर हासिल जरूर कर लेते हैं। इस राशि के जातकों को एकाकी जीवन पसंद होता है। शनि के प्रभाव के कारण Kumbh rashi वाले जातक कभी कभी कठोर व्यवहार करते भी दिखाई देते हैं। इस जातकों का दाम्पत्य जीवन बेहद सामान्य होता है और जीवन साथी के साथ इनके मधुर संबंध होते हैं। अपने प्रेम का व्यर्थ प्रकटीकरण इन्हें बिल्कुल पसंद नहीं होता है। इसके चलते अपने जीवन साथी के साथ मतभेद इनका हुआ करता है। शनि की प्रधानता के कारण कभी कभी Kumbh rashi के जातक संन्यास भी बन जाते हैं। Kumbh rashi के जातक सरकारी या गैर सरकारी संस्थानों में सेवा कर अपनी जीवन में लाभ प्राप्त करते हैं। Kumbh rashi के जातक अनुसंधान करता, वैज्ञानिक, गणितज्ञ, तंत्रशास्त्र के जानकार, सन्यासी, सेवक, ठेकेदार, खनन, पेट्रोलियम पदार्थों के व्यवसाय, खेती आदि क्षेत्रों में अधिक सफल होते हैं। आइए अब राशिफल जानते हैं। प्रेम के मामले में यह साल रोमांच से भरपूर गुजरने वाला साबित होगा। इस साल आपका प्यार परवान चढ़ सकता है। जो जातक लव मैरिज करना चाहते हैं उनके लिए यह साल काफी शुभ रहने वाला है। इस साल आप अपने प्रेमी के साथ यादगार लम्हे गुजारने में सफल होंगे। साल का पहला महीना यानी कि जनवरी में सूर्य का धनु राशि में सुख के घर में कर्मेश के साथ एक आदित्य योग बना रहा है। वैवाहिक जीवन के लिए यह बेहद ही अनुकूल रहने वाला है। यह वर्ष प्रेम के दृष्टिकोण से आपके लिए काफी अनुकूल परिणाम लेकर साबित होने वाला होगा। वर्ष की शुरुआत में ही आप दोनों एक दूसरे के प्रति आकर्षण का भाव महसूस करेंगे और एक दूसरे से खूब बातें करेंगे। यह बातें ही आपके प्यार में रस घोलने का काम करेंगी और आपका प्रियतम इस साल अपनी मीठी मीठी बातों से आपका मन प्रसन्न रख सकता है। यह साल प्यार में आगे बढ़ने वाला है। इस साल अगर आप लव लाइफ को लव मैरिज में बदलना चाहते हैं तो उसमें भी आपको सफलता मिल सकती है। Kumbh rashi के प्रेमी जातकों को इस समय अपने रिश्ते के प्रति अधिक गंभीर और प्रतिबद्ध होने में मदद मिलेगी। इसके साथ ही Kumbh rashi में गुरु का गोचर उनके प्रेम जीवन में सकारात्मक परिणाम लाएगा। इस दौरान गुरु की दृष्टि पंचम भाव पे होगी। वो जा, प्रेमी जातक जो लंबे समय से अपने रिश्ते के प्रति प्रतिबद्ध हैं उन्हें इस वर्ष प्रेम विवाह के बंधन में बंधने का भी अवसर मिलेगा, क्योंकि गुरु इनके पंचम भाव में है। शनिदेव और शिव जी की कृपा से आपकी शादी के योग अप्रैल महीने से बन रहे हैं। जो जातक की आयु बाईस वर्ष हो गई अथवा उससे अधिक है उसकी शादी के योग इस वर्ष हंड्रेड परसेंट है। शादी का महीना जून और नवंबर हो सकता है, जबकि दिन बुधवार, शुक्रवार तथा शनिवार रहने वाला है। अगर शादी मेष, तुला और कन्या राशि के जातकों से करे तो शादी बेहद सफल रहती है। क्या करें तो गाय को रोटी खिलाइए हर गुरुवार को, शनिवार के दिन चींटियों को आटा खिलाइए, पीपल के वृक्ष को जल चढ़ाएं, मंगलवार के दिन भगवान हनुमान लाल चोला चढ़ाए और हनुमान चालीसा का रोजाना पाठ करें सुबह शाम। इसके अलावा नहाने वक्त पानी में थोड़ा सा हल्दी डालकर नहाए। सूर्य देव को रोज जल का अर्घ दे। अपने कमरे में राधा और कृष्ण जी की तस्वीर जरूर लगाएं। लाल और पीले रंग के कपड़े अधिक से अधिक पहने। रात में पूर्व की दिशा में सिर रखकर सोएं। ओम सृष्टिकर्ता मम विवाह कुरु कुरु स्वाहा। ओम श्री वर प्रदाय श्री नमः। क्लीं कृष्णाय गोविंदाय गोपी जन वल्लभाय स्वाहा। ओम ग्राम ग्रीम ग्रौ सौ गुरुवे नमः। इन मंत्रों का जाप रोजाना करें। यह मंत्र आप कमेंट कर मैसेज में भी मंगवा सकते हैं। हम आपको यह सुविधा अवश्य देंगे कि आपको कमेंट में मंत्र जरूर प्रोवाइड किया जाएगा। तो इन मंत्रों का रोजाना जाप करें। सोमवार को सफेद कपड़े, मंगलवार को लाल कपड़े, गुरुवार को पीले और शनिवार को काले कपड़े पहने। शनिवार के दिन तामसी भोजन का परित्याग करें। इस दिन तामसी भोजन बिल्कुल ना करें, ना ही किसी का दिल दुखाए। बड़ों की सेवा करें और उनसे आशीर्वाद प्राप्त करें। आपकी शादी के योग जरूर बन जाएंगे। इस वीडियो में बताई गई जानकारी ज्योतिष, पंचांग और धर्म ग्रंथों से दी गई है। हमारा उद्देश्य महज आपको सूचना पहुंचाना था, आप इसे सूचना हेतु ही लें। इसके अतिरिक्त अगर आप इनको मानते हैं, अपनाते हैं अथवा उपयोग करते हैं तो इसके लिए आप स्वयं जिम्मेवार हैं। इसको अपनाने से पहले अपने नजदीक के किसी प्रकांड पंडित अथवा ज्योतिष से अवश्य संपर्क कर ले। इसके लिए आप Kp ki Vani से भी संपर्क कर सकते हैं। हम आपको कुंडली देखकर आपकी निजी जानकारी देने की कोशिश करेंगे कि आपकी जिंदगी में क्या योग बन रहे हैं और आपकी राशि में कौन कौन सी ग्रह दशा स्थित है। इसके बाद ही आपको संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो पाएगी। इसके लिए आप Kp ki Vani से संपर्क कर सकते हैं। Kp ki Vani से संपर्क करने के लिए सभी मोड खुले हुए हैं। या तो आप यूट्यूब पर कमेंट कर सकते हैं या Kp ki Vani at the rate Gmail dot com पर मेल के जरिए भी संपर्क कर सकते हैं, अथवा सशुल्क eight five two one eight three five six seven zero पर कॉल कर अथवा मैसेज कर जानकारी पा सकते हैं। दोस्तों, ज्योतिष गणना के आधार पर आपको यह जानकारी दी गई थी, इसमें बदलाव संभव है। इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के डैशबोर्ड अथवा प्लेलिस्ट पर जाएं और अपनी राशि अनुसार वीडियो जरूर देखें। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी, लाइक, कमेंट और शेयर कर हमें जरूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। माता रानी की कृपा से आपके चेहरे पर हमेशा मुस्कान बनी रहे। आप सौ परिवार स्वस्थ एवं सुखी रहे। आप सभी के प्यार और स्नेह के लिए आप सबको हृदय से धन्यवाद करता हूं। आप लोग इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लेना चाहता हूं कि जल्द एक नए वीडियो और एक नई जानकारी लेकर आपके समक्ष हाजिर रहूंगा। तब तक के लिए आप जहां रहे मस्त रहे, स्वस्थ रहे, व्यस्त रहे। माता रानी की कृपा आप सब पर बनी रहे। माता रानी आपको ढेर सारी खुशियां दे। माता रानी करे आपकी शादी शीघ्र हो जाए और आपको मनचाहा जीवन साथी मिले। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लेता हूँ। इजाजत दे मुझे। नमस्कार, जय श्री राधे दोस्तों, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय वाहिगुरु। नमस्कार, जय श्री राधे दोस्तों, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय वाहिगुरु।